Hey guys, welcome to my channel. आज की वीडियो में बताएंगे कि indriver app आपके फ़ोन में डाउनलोड नहीं हो रही है तो कैसे उसको डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप indriver app download कर रहे हो, वहाँ पे पेंडिंग की प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में। जैसे ही प्ले स्टोर में आते हो इस तरह से पेज दिखाई देगा। इसके बाद ऊपर आपको सर्च करने का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे टाइप करना है indriver एंड सर्च कर लेना है। जैसे ही टाइप करके सर्च करते हो ऐप आपके सामने आ जाएगी और यहाँ पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो ये इस तरह से पेंडिंग दिखाता है। ऐप यहाँ पे डाउनलोड नहीं होता है और ये पेंडिंग शो होता है। ये प्रॉब्लम आपके साथ हो रही है तो कैसे इसको ठीक कर सकते हो, इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है, स्टेप बाय स्टेप वीडियो में बताएंगे। सारी सेटिंग आपको अपने फ़ोन में करनी है और इसके बाद ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। सबसे पहले आपको कुछ सेटिंग करनी है। अगर आप ये सेटिंग स्टेप बाय स्टेप करते हो तो आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग बताऊंगी, कुछ सेटिंग आपको फ़ोन में करनी है, कुछ सेटिंग आपको प्ले स्टोर में करनी है। और जब आप ये सेटिंग कर लेते हो उसके बाद आपका जो ऐप है वो आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। सबसे पहले आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में एंड जैसे ही फ़ोन की सेटिंग में जाते हो इस तरह से पेज शो हो जाता है। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे ऐप या एप्लीकेशन करके एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है system app, manage app, manage home screen, uninstall dual app permission, app lock. आप ऐप मैनेजमेंट या तो मैनेज ऐप करके ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। हमारे में मैनेज ऐप ऑप्शन है, देन हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। इसके बाद इस तरह से पेज शो हो जाएगा। यहाँ पे आपको सर्च का आइकन दिखाई देगा, यहाँ पे आपको टाइप करना है प्ले स्टोर और आप देख सकते हो प्ले स्टोर ऐप जो है वो यहाँ पे आ जाएगा, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग बताऊंगी, इन सेटिंग को अपने फ़ोन में कर लीजिएगा। सबसे पहले आपको परमिशन में जाना है और आपको यहाँ पे देखना है एसएमएस, स्टोरेज, टेलीफोन, ये परमिशन आपके फ़ोन में अलाउ है या नहीं है। अगर ये परमिशन अलाउ नहीं है देन आपको इनको अलाउ करना है। नेक्स्ट थिंग, यहाँ पे आपको लास्ट में आना है, यहाँ पे क्लियर डेटा का ऑप्शन दिखाई देगा, क्लियर कैच पे क्लिक करना है, ओके करना है। फिर से आपको क्लियर डेटा पे क्लिक करना है एंड ओके करना है। इतनी सेटिंग जब आप कर लेते हो इसके बाद यहाँ पे आपको रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस यहाँ पे क्लिक करना है। ये सेटिंग अगर आपके में ऑन नहीं है तो आपको ये टिक करना है एंड ओके करना है। जब आप ये सेटिंग कर लेते हो इसके बाद आपको बैक आ जाना है। अब आपको जाना है अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में। तो हम यहाँ प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो प्ले स्टोर जो है वो ओपन हो चुका है। जब प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा तो इस तरह से पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर साइड आपको प्रोफाइल का आइकन दिखाई देगा, आपको प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है।
इसके बाद यहाँ पे आपको इस तरह से कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, इस तरह से नए ऑप्शन आपको फिर से दिखाई देंगे। यहाँ पे आपको नेटवर्क प्रेफरेंस इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे, इसके बाद ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको यहाँ पे ये चीज़ चेक करनी है कि ओवर एनी नेटवर्क आप में सेलेक्ट है या नहीं सेलेक्ट है। अगर आप में कोई और ऑप्शन सेलेक्ट है देन आपको ओवर एनी नेटवर्क सेलेक्ट करना है एंड डन कर देना है। इसके बाद आपको बैक आ जाना है। तो यहाँ पे हमने ये सारी सेटिंग कर ली है। अब अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। जब आप फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेते हो, इसके बाद यहाँ पे आपको फिर से प्ले स्टोर को ओपन करना है एंड यहाँ पे ऊपर आपको टाइप करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे टाइप करना है indriver एंड जैसे ही टाइप करके सर्च करते हो ऐप आपके सामने आ जाएगी, आप देख सकते हो। और यहाँ पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपका ऐप जो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अब कितनी जल्दी डाउनलोड हो जाएगा ये आपके इंटरनेट स्पीड पर डिपेंड करता है। इन केस अगर आपका नेट ज़्यादा स्लो है तो यहाँ पे एक दो सेकंड पेंडिंग की प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन एक दो सेकंड बाद अपने आप ही ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली एक दो सेकंड का वेट करना है और आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो एक दो सेकंड बाद यहाँ पे ऐप जो है वो अपने आप डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। आप देख सकते हो ऐप डाउनलोड होने वाला है और यहाँ पे ऐप डाउनलोड हो गया है, ऐप इंस्टॉल हो रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे ऐप डाउनलोड एंड इंस्टॉल हो गया है। अब आपको ओपन का ऑप्शन मिल जाता है। ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करके आप ऐप को यूज़ कर सकते हो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और पास में दिए गए नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thanks for watching.